तो आज डे टू है हमारे जर्णी का और आज के दिन की शुरुआतम कर रहे हैं श्रीनगर से अभी बज रहे हैं नौ और हमारी जर्णी है आज बदिवना दाम तक तो चलिए नजर डाल लेते हैं हमारे आज के इस रूट पर और हमारा आज का इस रूट आपकी स्क्रीन पर यह रहा है तो रही बात मौसम की मौसम यहां पर ठीक ठाकी है दूप थोड़ी तेज है पर हवा महल की हलकी ठंडक सी है हमें गल यहां आते आते रात हो गई थी रात के प्रॉक्सिमेटल हम लोग साड़े साथ से आठ के बीच पहुचे तो पहुचने के बाद हम लोगा तुपसे बहले काम था कि हम लोग एक होटल टूंड है हमने एक होटल डूंडा होटल यहां पर बहुत ही असानी से अवलेबल है आपको मिल जाएगा हो फाइवंड़ से लेको फ्रिंड़ तक पर नाइट के हिसाब से एन पेट्रोल पर अपना टैंक यहां से फुल करा सकते हैं अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो में इस कर दिया तो वो जाकर ज़रूर देखना है मैं लिंक उपर आई बटन में दे दूंग और जैसा कि आप लोग को दिख रहा है कि रोट पे दोनों तरफ बहुत मिट्टी बढ़ी हुई है तो यह मिट्टी इस वज़ाँ से ब इप है झाल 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 और लगता है यहां पे लैंड्स्लाइड हो रहा है सारी गाड़ियां पीछे रोके हुई है आगे लैंड्स्लाइड जोन सा दिख रहा है मिट्टी भी उड़ रही है काफी थोड़ा साइड में लेके देखते हैं और देखते हैं एक पर साइड से क्या हो रहा है यहां पर आगे दा करते हैं तो ट्राफिक देरे दे चलना शुरू हो चुका है आगे अभी भी पथर गिर रहे हैं तो आगे देरे देरे करके गाड़ियों को निकाला जा रहा है जिए यहां उपर काम चल रहा था उपर दो लोग खड़े हैं पहाट पर वहाँ से पथर गिरा रहा है जिसे की इन फ्यूचर आगे इस जगह पर लैंड्सलैड ना हो इसलिए सारी गाडियों को रोका हुआ था चलिए आगे चलते हैं साइट से देखते हैं जगह बने तो आगे चलते हैं तो कल इतनी आफ रोड़िंग करने के बाद आज की दिन की पहली आफ रोड़िंग स्टार्ट हो चुकी है साइट से काट के देखते हैं यहाँ जगह है कट जाएगी इस जगह को क्रॉस करने का सिर्व इसी बात कटर लागे कि उपर से और कोई पत्थर आके ने गिद जाए आप देख सकते हैं लेट शाइट पर एकदम नीचे नदिया और उपर से राइट शाइट पर हमारे उपर जे पाहर जे पत्थर गिद रखें और रास्ता कितना संक्रा हो रखा है एकदम तूटा हुआ रास्ता है बाइक एकदम हिल डूल के निकालनी पट रही तर उदर करके पर आप रोटिंग का मज़ा अलग ही है बाफ के पर गड़ो में हिल हिल के हिल हिल के वैंड बच तभी है अब जो सुबह से आयोए मुष्पीट से 5 किलोमेटर रहे हैं इतनी खराप सड़के इतनी खराप सड़के टिक टिक सर दियो मैंचर की लो जुझ ऑग जुट जुबग जुट जुट झाल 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 लव्ट साइड की सेंड देखे एक दूं एक दूं वाइट सैंड है ऐसे लग रहे है किसी बीच पर आगया है एक रिवराइन आइलेंड है पर इतना साफ इतना साफ कुछ कहने में एक और यहां कुछ लोग भी आकर बेठे होए हैं लेट साइट पर पताह नहीं इसका रस्ता कहांसे आगे जाके शायद हो बोक कर रहे हैं यहां पे कुछ लोग और आम से गौचर से करेंट प्रयाक 10-15 किलोमेटर और 2019 में इस जगह को क्लीनेस गंगा टाउन का खिताब मिला और गौचर से निकलते ही क्रिपब बरसनी शुरू हो चुकी है आप देख सकते हैं रोड की हालत पूरी की पूरी टूटी हुई रोड की चड़ ही कीचड़ कि निखालते हैं लेप्स से यह से लहरी वाले भी जल्दी स्कीट लगए इसकी पाता नहीं क्या जल्दबाजी में जलाते हैं पीछे एक वेन्नी वाला दिमाग खा गया तो और अब यह वाला बंदा श्री नगर से आने में बहुत ही ज्यादा रोड खराब मिली है हमें जगा जगा पर पत्थर गिरे वे थे मिट्टी थी मिट्टी उड़ी थी कम से कम यह थोड़ा पानी डाला हुआ यह देखो आप फिर जादा मिट्टी उड़ने शुरू हो चुकिया तो अभी तक का सफर हमारा ठीक ठाक सा रहा है बहुत कम जगा में हमें अच्छी रोड मिली है यह आई अच्छी रोड अच्छी रोड आई शुकर है फाइनली अच्छी रोड आई थोड़ी इसमें कम सिकम चलाने में मज़ा तो आएगा दूर मिट्टी खाका के कपड़े ब्राउन हो चुके है और यह शुरू मिट्टी इसे कहते हैं दो पल की खुशी मिलना तो अब हम पहुत चुके हैं करेंट प्रयाक पर उपर लिखा हुए करेंट प्रयाक तो यह जो राइट वाला रस्ता यहां से जा रहा यह जाता है यहां से नैनिताल और रानी खेट की तरफ अब हमें जाना यहां से लेफ्ट पुलिस वाले अंकल नंबर पढ़ते हुए बाइक का तो हमने लिए लेफ्ट फॉली रोड लेफ्ट फॉली रोड से हम सीधा जाएंगे सीधा जाएंगे आगे से भी आगे से में लेना बढ़के साथ लेफ्ट और नीचे यहां पर बह रही है अलग नंदा नदी तो यहां से अब हम ब्रिज क्रॉस करने वाले हैं तो आप देख सकते हो राइट में एक नदी है और एक लेफ्ट में नदी है तो यह जो नदी है यह जो नदी है और यह जो नदी है यह पिंडर नदी है मैं आगे जाग के आपको संगम दिखाने का ट्राय करता हूँ, एक सेकेंड, यह देखो, आप पीछे क्लियरली देख सकते हैं, अलग नंदर नदी और पिंदर नदी मिल रही है यहाँ पर, संगम पॉइंट आई है, चलो चलते हैं, आगे, तो बदरिनाथ बचा यहां से 125 किल किलोमेटर और आप राइट फ़लजों रस्ता है यह, तो यह भी जाता है, रानी खेत की तरफ, वो है 135 किलोमेटर और जोशी मटा यहां से 81 किलोमेटर तो टाइम हो रहा है दुपैर के बारा बीव, और हम है इस टाइम पे नंद प्रयाग में, सामने का नजार बहुत ही शानदार है, आप मीचे देख सकते हैं, दो नदिया है, एक है अलग नद नदी और दूसरी है, नंद आकिनी नदी, तो इस जगह को कहते हैं, नंद प्रयाग, नीचे सामने मंदिर के पास आप देख सकते हैं, दोन नदियों का संगाम, जोत प्रयाप मन उत पush corazón Consnight प्रेadक के जभ狂 हैं, और देख सकते हैं, इन आप यो कहते हैं, जलग चसकते हैं, आप जब ठाट्या हैं, आपस आप सकते हैं, आप में, उन जलो नदिया हैं, एक वhãतने मंदियों का अलोंव झाल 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 तो अब हम पहुचने वाले हैं जोशी मट यहां से तक्रीबन पंदरा किलो मेटर होगा यहां बंदरा किलो मेटर तक्रीड यहां से तक्रीद यहां से तक्रीबन अब्यार के जोशी मट यहां पंदरान गाट बचा है बठ्रीबन गार बचा है बद्रीअथा झाल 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 यह देखो सामने के ट्रक वाले को सामने सायव सीथा दिवार में कुछादी त्रशादी बけ यहाइन हैं ते ते आरे खृ़ने की आथ यहार पूर्चWe' चाल खृचाइप रे एकशी कहाा च्रक करते धिता तिंद में कृआ अव्य क्रॉच करते खु crystall और अब हम जा रहे हैं गोविन घाट की तरफ, गोविन घाट से हिमकुन साहिब जी के लिए चड़ाई शुरू होती है, 16 km का ट्रेक है हो, व्यूज तो अच्छे हैं पर रोड की हालत बहुत ज्यादा घराब है, श्री नेगर से यहां तक आने में बहुत ज्यादा रोड घर क्योंकि आर्मी एरिया है, तो अब हम अलग नंदा नदी पर बने इस ब्रिज को क्रॉस करेंगे और राइट लेंगे गोविन घाट और बदरीनाथ की तरफ, सामने आप देख सकते लिखा है, जै प्रकाश पावर वेंचर्स, आपका स्वागत करता है, विश्नु प्रयाग हाइड्रो पावर, प्रोजेक्ट 400 मेगावाट, जै पी वेलकम स्यू, और क्या वेलकम किया है, वा, तो जै पी का वेलकम अभी तक चली रहा है, और आगे भी दिख रहा है कि इतना ज्यादा वेलकम हमारे साथ साथ चलने वाल पाई से रस्ते पेट, पूरा का पूरा पत्चर से रजना रस्ता है, यह पूरा आफ रोड है, यहाँ से लिए, यहाँ देखो, पूरा मिट्टी में, इसलिए, इसलिए, पूरी की बूरी निदे रहा है, हुआ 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 है तो अब हम पहुच चुके हैं विष्णु प्रयाग विष्णु प्रयाग पर संगम होता है अलग नंदा नदी और दौली गंगा नदीगार और ये एरिया पूरा पढ़ता है तो यहां आई एक छोटी सी वाटर ग्रॉसिंग पानी तो बीच में ज्यादा है साइड से ही लेता हूँ जूतेगी लेओ जाएंगे यहां से की को है को कंदा झाल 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 तो अब हम पौछ चुके हैं गोविंद कार्ट यहां से जो आप सामने रस्ता देख रहे हैं यह इमकुन साहिब जी का ट्रेक है जो की 16 किलो मेटर कर रहता है वान आवर लेटर आपको मंदिर के दिखाएंगे की कैसा दिखता है मंदिर रात में झाल झाल, झाल, झाल